Hello guys, welcome back to my channel. I hope आप सब बहुत अच्छे हो। तो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अमेजिंग सा Bridal Makeup Tutorial जो आप अपने रिसेप्शन पे, एंगेजमेंट पे भी लुक क्रिएट कर सकते हो। सबसे पहले यहाँ पे मैंने अपना क्लेंजर कर लिया है। क्लेंजर के साथ साथ मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के बारे में भी बताने वाली हूँ। और सबसे बड़ी दिक्कत पता नहीं क्या हो रही है आजकल कि मेरे शॉर्ट्स पे व्यूज़ नहीं आ रहे हैं, पता नहीं क्या हो गया, अपडेट करा है उसके बाद से ही प्रॉब्लम हो रही है। इनके सबके साथ हो रहा है तो प्लीज़ मुझे ज़रूर बताना। और दूसरी बात ये है कि हमारी डबल नाइन वाली क्लास अभी भी चल रही है और मेरी फ्री मास्टर क्लास की बुकिंग ऑलमोस्ट सारी कंप्लीट है, सोल्ड आउट हो चुकी है। अब मुझे मैसेज मत करना, जब भी मैं नेक्स्ट लेके आऊँगी तो आप डेफिनेटली उसमें ट्राई कर सकते हो, बट अब की सारी सीट्स फुल हो चुकी हैं। अगर आपको उससे भी बेटर लेना है ऑप्शन या फिर आपको एक पर्सनली लेना है, इंडिविजुअली क्लास लेनी है, सिर्फ और सिर्फ सौ रुपये में, सौ रुपये तो हम डेली में यूँ ही खर्च कर देते हो, थोड़ा अपने लिए भी, करियर के लिए भी बनाओ। अगर आप मेकअप आर्टिस्ट हो तो ज़रूरी नहीं है, इनकेस अगर आप मेकअप आर्टिस्ट हो तभी आपको क्लास लेनी है। आपको अपने बारे में भी जानकारी लेनी है, अपने बारे में भी बातचीत करनी है, अपने बारे में भी जानना है कि आपके ऊपर क्या सूट करता है, क्या नहीं करता है, कौन सा फाउंडेशन यूज़ करें, कौन सा फाउंडेशन यूज़ नहीं करें, उन सब की डिटेल्स इस क्लास में बताई जाएंगी। सिर्फ और सिर्फ डबल नाइन की क्लास है। इनकेस अगर आपको ज्वाइन करना है तो दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप पे मुझे व्हाट्सएप करिए, अपना नाम लिख के, अपनी प्लेस लिख के मुझसे इन्फॉर्मेशन ले सकते हो कि कब क्लास होने वाली है। अदरवाइज़ सेवनटीन अप्रैल को फ्री मास्टर क्लास होने वाली है जिसकी स्लॉट फुल हो चुकी है, सोल्ड आउट वो बैच हो चुका है। मैं अपने बैच में इसलिए ज़्यादा बच्चे रखती हूँ ताकि मेरे पास पाँच बच्चे हों, बट मैं उन पाँचों को अच्छा रिस्पॉन्स दे पाऊँ। अगर मैं ऐसा नहीं करूँगी ना तो मैं सौ बच्चे भी रख लूँगी, चाहे मैं पचास बच्चे भी रख लूँगी, मैं किसी को नहीं दे पाऊँगी, बस मैं बोल बाल के चली जाऊँगी। वो मैं नहीं चाहती अपनी किसी भी क्लास में। मैं आपको अपना टाइम दे रही हूँ, आप मुझे अपना टाइम दे रहे हो, तो मेक श्योर कि आपको वो वैल्यूबल हो, चाहे वो फ्री में हो, चाहे वो पैसों से हो, चाहे वो आप एक्स्ट्रा पेमेंट कर रहे हो। इनकेस अगर आपको डबल लाइन में सर्टिफिकेट लेना है और मुझसे बातचीत करनी है, नो डाउट ये कोई फेक नंबर नहीं है। अगर आप चाहते हो तो आप मेरे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो। अब ये मत सोचना कि कम फॉलोवर्स है तो क्या ही मेकअप सिखाएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये मेरे लिए लागू नहीं करता, ये हर उस मेकअप आर्टिस्ट पे करता है जो इस फील्ड से बिलोंग करती है, जो मेहनत कर रही है, जो, अ, थोड़े फॉलोवर्स के साथ भी गेन कर रही है, आप उसको भी फॉलो कर सकते हो। क्या पता उनकी टेक्निक्स भी बहुत अच्छी हों, क्योंकि हर कोई अपनी अपनी टेक्निक्स के साथ काम करता है, तो किसी का भी मजाक नहीं उड़ाना। यहाँ मैं कलर करेक्शन कर रही हूँ फॉर फिफ्टी टू की पैलेट से। मैं थोड़ा हाई रेंट प्रोडक्ट इसलिए लेके आ रही हूँ ताकि आपको पता चले कि हाँ जी भाई हमारे पास भी प्रोडक्ट हैं।
क्योंकि मैं ज़्यादातर अफोर्डेबल लेके आती हूँ तो नेक्स्ट वीडियो मेरी अफोर्डेबल के साथ आएगी, वो जाके ज़रूर चेक करना। तो ये लुक आपके लिए इसलिए है ताकि आपको पता चले कि मेकअप करना इतना भी कोई हार्ड नहीं है और इतना भी कोई इजी नहीं है। आपको मन लगा के, दिल लगा के सीखना पड़ेगा, तभी कुछ चीज़ें हासिल कर पाओगे। जैसे अपनी स्कूलिंग आप कंप्लीट करते हो, मन लगा के मार्क्स लेके आते हो, आपको एग्जैक्टली यही करना है। चाहे आप सौ रुपये दो, चाहे आप दस हज़ार रुपये दो, चाहे आप बीस हज़ार रुपये दो, लेकिन उतना दो जितना आपका वैल्यूबल हो। एक पैसा भी आपका कोई वेस्टेज नहीं है कि नहीं हमने नाइन्टी नाइन दिया है, हमें इतना ही समझ में आएगा, इससे ज़्यादा मिलेगा नहीं, मेरे से जितना हो पाएगा मैं उतना आपको बताऊंगी, दूंगी। आपको भी थोड़ी बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, इसलिए दिए गए नंबर पे फटाफट जाके अभी रजिस्ट्रेशन करा लो। और यहाँ पे मैं अच्छी तरीके से कलर करेक्शन कर रही हूँ एज you know, क्योंकि कलर करेक्शन करना बहुत ज़रूरी है। ये बहुत हैक में अच्छी लगती है कि हमने डार्क टोन लगाया या फिर हमने ऑरेंज लगा दिया या फिर हमने रेड लगा दिया। ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको मेरी मास्टर क्लास में मिलती है। अभी सोल्ड आउट हो चुकी है, काफ़ी बच्चों के मैसेज अभी भी आ रहे हैं। I am really really sorry, क्योंकि मैंने अभी भी कहा मैं थोड़े बच्चे लूँगी लेकिन अच्छे से समझाऊंगी उनको। उसके बाद मैं एक और फ्री लाइव सेशन लेके आने वाली हूँ। एंड यहाँ पे मैं अगेन कलर करेक्शन ही अभी ऑलमोस्ट कर रही हूँ ताकि इनके जो डार्क सर्कल्स है वो थोड़े से लाइटन अप हो जाए, और मैं एक लाइट कंसीलर लेके उसके ऊपर भी ब्लेंड करूँगी। अभी मैं ब्रश से ही अप्लाई कर रही हूँ, आप चाहो तो ब्यूटी ब्लेंडर से भी डैबिंग मोशन में डैब कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पे मैं कर रही हूँ। आपको लास्ट में डैबिंग मोशन में डैब ज़रूर करना है, चाहे आप कितना भी ब्रश अप्लाई कर लो। एंड ऑफ the makeup आपको सेट आपके ब्यूटी ब्लेंडर से ही करना है, ना कि पूरा बेस आपको ब्रश के बना के छोड़ देना है। अगर आप ऐसा करोगे तो पैच पड़ेंगे, केक ही पड़ेगा, आपका कवरेज अच्छा नहीं आएगा, आपको काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा इन द मेकअप सेशन. अब काफ़ी लोग ऐसे होते हैं कि आपने कहाँ से सीखा। देखो मैंने कहाँ से सीखा वो बात की बात है, बट आपको कहाँ से सीखना है, कैसा सीखना है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। सबका एक ही सवाल होता है, आपने कहाँ से सीखा। अरे भाई आप भी इस चीज़ को समझो, अगर मैं यही बता दूंगी मैंने कहाँ से सीखा, नो डाउट मुझे बताने में कोई प्रॉब्लम नहीं है कहाँ से सीखा है, बट एज अ रिस्पेक्ट आपको अगर सीखना है किसी से तो आप उसके बारे में जानिए, ना कि आप उसके बारे में जानिए कि उसने सीखा कहाँ से है। यहाँ मैं हल्के हाथ से डैबिंग मोशन में डैब कर रही हूँ। अब काफ़ी लोग होंगे सोचेंगे कि यार बोरिंग हो रही है क्लास, ये तो हमें पता है, इतना लंबा क्यों चला रहे हो, उसको फटाफट से कर दो। मैं इसलिए फटाफट से इसलिए नहीं कर रही हूँ, प्लीज़ आप समझो इस चीज़ को। अगर मैं फटाफट से चलाऊंगी तो सब में और मेरे में कोई फ़र्क नहीं रह जाएगा। या मैं फाउंडेशन अप्लाई कर रही हूँ, मैंने दो फाउंडेशन मिक्स करे हैं। अब मैं कौन सा फाउंडेशन लगा रही हूँ उसके लिए आपको मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना पड़ेगा। मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी कि मैंने कौन सा फाउंडेशन यूज़ करा है। अगर आपको सारी चीज़ें थाली में परसी परसाई मिल जाएगी तो आपको किसी चीज़ की वैल्यू नहीं होगी। इसलिए आपको इस वीडियो को लाइक करना है, जितना हो सके शेयर करो और नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछो मैंने कौन सा फाउंडेशन अप्लाई किया है या मैंने दो फाउंडेशन अप्लाई करे हैं, और किसी को अंदाज़ा है तो वो भी नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकता है।
एंड यार नेक को बिल्कुल भी मत भूलना अपनी सौतन समझ के यार कि चलो कोई बात नहीं, नेक पे हल्का फुल्का लगा लो। I know very well shoot होने वाला है, हम कोई बाहर नहीं ले जाने वाले, ये आपके लिए ही वीडियो है, बट नेक को थोड़ा बहुत कर दिया करो लीपा पोती, क्योंकि फेस पे इतना कर रहे हो नेक को छोड़ दोगे सहेली समझ के तो अच्छा नहीं लगेगा ना, तो अच्छे से करो इसे। फिर डैबिंग मोशन में डैप करो, जिस पोर्शन में सबसे पहले काम कर रहे हो उसी पोर्शन में काम करो। ये ऐसा नहीं कि आपने पहले इस पोर्शन में काम करा, उठा के फिर इस पोर्शन में आ गए, फिर उठा के ऊपर वाले पोर्शन में चले गए, फिर उठा के नीचे वाले पोर्शन में आ गए, ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको जैसे दिख रहा है ना ब्लेंड करने का तरीका, एग्जैक्टली आपको ऐसे ही करना है। इसलिए मैंने वीडियो को इतना ज़्यादा कट नहीं किया है ताकि आपको पता चले कि आपको कैसे ब्लेंड करना है। इन केस अगर आप ब्लेंड अच्छे से नहीं करोगे ना, और फिर एक ही क्वेश्चन आता है कि हमारा फेस केकी पड़ जाता है, अरे मुझे समझ नहीं आती इतनी अच्छी तरीके से समझाने के बावजूद भी आपका बेस केकी क्यों पड़ता है। एक चीज़ मैंने आपको बता दिया, अगर आपका सी टी एम बहुत अच्छा होगा तो आपका सारा बेस अच्छा बनेगा। अब कौन सा प्रोडक्ट कब यूज़ हो रहा है, कैसे यूज़ हो रहा है, उसके लिए आपको डबल नाइन की क्लास लेनी पड़ेगी, मेरे से बातचीत करनी पड़ेगी ताकि मैं आपका भी स्किन टोन देख पाऊँ, समझ पाऊँ और बता पाऊँ। अब I know I know काफ़ी लंबी वीडियो चल रही है और अभी भी ब्लेंडिंग ही चल रही है, तो इतना लंबा क्या देखना, अब काफ़ी लोग स्किप कर जाएंगे, बट uh, मुझे ऐसा लगता है कि ये आपके लिए भी अच्छा नहीं है और मेरे लिए भी अच्छा नहीं है, क्योंकि अगर मैं इतनी मेहनत कर रही हूँ तो सिर्फ आपके लिए, इतना टाइम दे रही हूँ तो सिर्फ आपके लिए और ख़ुद के लिए भी, नो डाउट। अब काफ़ी लोग बोलेंगे कि आप अपने लिए तो कर रहे हो, हमारे लिए क्या कर रहे हो, ऐसा नहीं होता यार। हम भी अपना जो सपना था उसको पूरा करके एग्जैक्टली सेम किसी दूसरे करियर को एक्सेप्ट किया है। यहाँ पे लिक्विड ब्लशर अप्लाई कर रही हूँ एन वाई बे का, आप चाहो तो कोई सा भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ मैंने ब्लश की इसलिए बताई क्योंकि मेरा बहुत ज़्यादा फेवरेट है, और ब्लश आपको पता होना चाहिए कि आपको कौन सा लेना है, क्योंकि ब्लश एक कॉमन प्रोडक्ट है जो आपको अपनी वैनिटी में रखना चाहिए और आपको पता होना चाहिए कि कौन सा ब्लश अप्लाई कर रही हूँ। और यहाँ पे मैंने इसलिए फास्ट फास्ट कर दिया है क्योंकि ब्लश की एप्लीकेशन आपको ऑलमोस्ट दिख जाती है, पता चल जाती है। आज का मेन पर्पस था मेरा ब्लेंडिंग का, ब्यूटी ब्लेंडर के साथ आपको अपना फाउंडेशन और कलर करेक्शन कंसीलिंग कैसे करनी है। और क्योंकि हमारा जो मेन है वो ब्लश हम ब्रश से भी लगा देते हैं, कॉन्टोरिंग भी हम ब्रश से कर देते हैं, तो इतना बड़ा कोई इशू नहीं था। यहाँ पे मैं एन वाई बे का ही सेम कॉन्टोरिंग शेड ले रही हूँ और इसे अपने ब्यूटी ब्लेंडर से वहीं उसी पोर्शन में डैबिंग मोशन में डैप कर रही हूँ। देखने का तरीका समझो कि मैं कैसे कर रही हूँ, ब्यूटी ब्लेंडर को मैं कैसे पकड़ रही हूँ, कैसे काम कर रही हूँ, यही आप किसी मेकअप आर्टिस्ट में देखते हो।
काफ़ी लोग अलग तरीके से पकड़ते हैं, हम कैसे पकड़ रहे हैं, आपको कैसे पकड़ना है ब्यूटी ब्लेंडर को, इस डिपेंड्स टोटली ऑन you. और यहाँ पे मैं अगेन यहाँ पे कंसीलर अप्लाई कर रही हूँ। अब आप एक चीज़ नोटिस करना, यहाँ पे मैंने कंसीलर अप्लाई करने से पहले जो भी थोड़ी बहुत क्रीज थी पहले मैंने उसको हाइड करी है। मैंने बैक टू बैक लेयर नहीं कर रही क्योंकि केकी पड़ना और ग्रे पड़ने के चांसेस रह सकते हैं। आप कोई भी क्रीम प्रोडक्ट अप्लाई करो उससे पहले अच्छे तरीके से उसकी क्रीज हटा दो, थोड़ी बहुत क्रीज भी आ रही है उसको भी हटा दो। बिल्कुल भी आलस मत करो कि यार थोड़ी सी तो क्रीज है तो क्या हो गया। इसलिए सबकी दिक्कत यही रहती है कि यार हमारा तो क्रीज पड़ गया, क्रीज तो पड़ेगा ही ना। और यहाँ पे थोड़ा सा वाइट वाइट हो रहा था तो उसको मैंने बैलेंसिंग करने के लिए एक हल्का सा मीडियम शेड लिया है। आप भी ऐसा कर सकते हो, नो डाउट, कहीं पर भी नहीं लिखा हुआ कि आप ऐसा नहीं कर सकते हो, डेफिनेटली कर सकते हो अपने बेस को अच्छा स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए। तो ये टेक्निक ज़रूर अप्लाई करना अपने किसी भी क्लाइंट पे, खुद पे भी कर सकते हो, नो डाउट। एंड यहाँ पे मैं अच्छी तरीके से ब्लेंड कर रही हूँ। ब्लेंड इसलिए फटाफट कर रही हूँ ताकि आगे का वो पहले की वीडियो काफ़ी ज़्यादा बोरिंग हो गई थी। I know I know कि मैं सारी चीज़ें ब्लेंडिंग के ऊपर ही आज मैं भाषण दिए जा रही हूँ, क्योंकि ब्लेंडिंग ही मेन होती है। ब्लेंडिंग नहीं करोगे तो कुछ नहीं होने वाला। यहाँ मैंने अब क्या अप्लाई किया है, ये कोई फिक्सर नहीं है, ये कोई सेटिंग स्प्रे नहीं है, ये मेरी एक सीक्रेट, आप कह सकते हो सीक्रेट ही है, हाँ, कि मैंने इसको बेस को सेट करने के लिए क्या अप्लाई किया है। अगर आपको ये जानना है ना तो नीचे कमेंट करो और लाइक करो, फटाफट से इसको आगे शेयर करो, हाँ, तभी मैं आपको बताऊंगी कि मैंने यहाँ पे क्या अप्लाई किया था अपने बेस को सेट करने के लिए। यहाँ मैं पाउडर सेटिंग ऑलरेडी कर चुकी हूँ हल्का फुल्का, और यहाँ पे मैं अपनी आई शेडो कंप्लीट कर रही हूँ। आई शेडो इसलिए मैंने फटाफट कर दी ताकि आपको पता चल जाए कि मैं क्या क्या कर रही हूँ, क्योंकि क्या होता है ना आई शेडो का मैं सोच रही हूँ एक अलग से वीडियो लेकर आऊँ ताकि आपको पता चल जाए कि आई शेडो भी कैसे बनाते हैं। अदरवाइज़ मेरी ऑलमोस्ट सारी वीडियोस में आई शेडो के बारे में दे रखा है। यहाँ पे मैं लैशेज़ अप्लाई कर रही हूँ, बहुत ही प्यारे लैशेज़ हैं। यहाँ मैं मस्कारा अप्लाई कर रही हूँ ताकि मेरी जो ओरिजिनल लैशेज़ है वो डुप्लीकेट लैशेज़ से मिक्स मैच ना हो, अच्छे लगें। तो आप देख सकते हो I look कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है। यहाँ मैं इनकी आईब्रो सेट कर रही हूँ, ऑलरेडी मैं कर चुकी थी, स्क्रीन पे दिखाने के हल्का फुल्का डार्क कर रही हूँ। अब क्या होता है ना, अगर मैं एक एक चीज़ को दिखाने बैठ जाऊँगी ना तो ये वीडियो बारह मिनट की जगह पौन घंटे की हो जाएगी और आप देखने वाले हो नहीं, तो इसको ज़्यादा बोरिंग ना बनाते हुए फटाफट से अपने I look को कंप्लीट करने वाली हूँ। आईब्रो डन हो चुकी है ऑलमोस्ट। आपको ड्रामेटिक दिखाना ड्रामेटिक दिखाओ, नेचुरल दिखाना नेचुरल दिखाओ, it's totally depends on you. But हाँ, एक चीज़ ध्यान रखना, जब आप क्रीम प्रोडक्ट लगा रहे हो तो क्रीम प्रोडक्ट पाउडर सेटिंग के बाद सारी चीज़ें जो हैं वो पाउडर में लगेंगी, चाहे वो ब्लश हो, कॉन्टोर हो, हाइलाइटर हो, कुछ भी हो। और यहाँ पे मैं हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ फॉर फिफ्टी टू की पैलेट से। बहुत ही अच्छी पैलेट है, इसमें ऑलमोस्ट सारे शेड है। I know बहुत महंगी है, सच में बहुत ज़्यादा महंगी है, जेब ढीली हो जाती है इसको ख़रीदते ख़रीदते। बट अभी ख़रीदी है जब हाथ में पैसा आना चालू हो गया। ऐसा नहीं कि आप बिगनर हो तो यार मैंने बोला तो लो बाई फोर फिफ्टी टू लगा दो, ऐसा नहीं करना। मेरी बाकी सारी वीडियो देखोगे, मैंने बिल्कुल अफोर्डेबल में आपको हाईलाइटर भी बता रखे हैं, जाके वो चेक कर लो अगर आपको देखनी है तो।
अदरवाइज़ मैंने आपको आज रिव्यू दिया है फॉर फिफ्टी टू के पैलेट का। बहुत अच्छी पैलेट है नो डाउट। तो यहाँ पे ब्रश अप्लाई कर रही हूँ और ऑलमोस्ट हमारा डन हो चुका है। लिपस्टिक मैं अप्लाई कर रही हूँ बुलेट वाली, यानी कि cream lipstick from Mass Cosmetic की पूरी पैलेट आप मेरे हाथ में देख सकते हो। इसमें ऑलमोस्ट सारे शेड हैं, बहुत अमेजिंग शेड हैं। न्यूड से लेके डार्क आपको कोई मिक्स मैच करके बनाना है वो भी बना सकते हो। या that is our final look. I hope ये लुक आपको पसंद आया हो। पसंद आया हो तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि मैंने कौन सा फाउंडेशन यूज़ करा था। Thank you so much for watching my video. Stay tuned guys, bye bye.